आज हम रिव्यू करेंगे सैमसंग के गेलक्सी टैब S2 का कमपनी का दावा है कि यह दुनिया का सबसे पतला टैबलेट है 5.6 मिलिमीटर पतले इस टैबलेट को जुलाई महीने में सैमसंग ने ग्लोबल मार्केट के लिए लॉंच किया था इस टैबलेट की कीमत करीब 49,400 रुपए है यह वोईस कॉलिंग टैबलेट कोल्ड, ब्लैक और वाइट कलर वेरियंट में मिलेगा गेलक्सी टैब S2 में भारत में इस्तिमाल हो रहे दोनों LTE बैंड के लिए सपोर्ट मौझूद है समसंग गेलक्सी टैब S2 लॉलिपॉप ओपरेटिंग सिस्टम पर चलने वाला डिवाइस है इसमें 9.7 इंच का QXGA सुपर एमोलेट डिस्पले है टैबलेट में ओक्टा कोर एक्सी नॉस 5433 प्रोसेसर के साथ 3 GB का रैम है गेलक्सी टैब S2 में F1.9 अपरचर वाला 8 मेगापिक्सल का आटो फोकस रियर कैमरा है वीडियो चैटिंग और सेलफी के लिए इसमें 2.1 मेगापिक्सल का फ्रेंट कैमरा भी दिया गया है 32 GB की इनविल्ट स्टोरेज वाले गेलक्सी टैब S2 में माइक्रो SD कार्ड 128 GB तक के लिए सपोर्ट भी मौजूद है 2G, 3G, Wi-Fi डारेक्ट, Bluetooth 4.1 BLE, GPS, GLONASS और माइक्रो USB अनकनेक्टिविटी फीचर्स है डिवाइस में एक्सलरो मीटर, फिंगर्प्रिंट स्केनर, गाइरो स्कोप, एकमपास, हॉल सेंसर और RGB सेंसर मौजूद है टैबलेट का वर्जिन 392 ग्राम है डिवाइस में 5870 mAh की दमदार बैटरी दी गई है और कमपनी का दावा है कि यह 12 घंटे का टॉक टाइम देगी